अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome to Zor ka Jor. Meerab Zeeshan की तरफ से आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। नाज़रीन, पीएसएल आता जा रहा है और ऐसा हो नहीं सकता कि पीएसएल के ऊपर गुफ्तगू ना हो, क्योंकि दुनिया भर से शायकीन क्रिकेट की नज़र जो है वो पीएसएल के टूर्नामेंट के ऊपर है, इस लीग के ऊपर है कि ये लीग जो है ये क्रिकेट बेसिकली लोगों को जोड़ती है आपस में, मुख्तलिफ ममालिक के लोग, शायकीन, इनको आपस में जोड़ना, इकट्ठे बैठना, स्टेडियम की रौनकें और ये सब पीएसएल का हिस्सा है। और इसी के ऊपर आजकल खासी बात हो रही है, सोशल मीडिया पर देखा जाए, कहीं पर भी देखा जाए तो पीएसएल के ही नारे बज रहे हैं। नाज़रीन, दूसरी जानिब ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी रिवील हुई हैं जिनसे मुझे बड़ी खुशी हो रही है, क्योंकि लाहौर में कज़ाफ़ी स्टेडियम में पीएसएल के जो इब्तदाई मैचेस हैं वो होने वाले हैं। बाकी मैचेस आगे मज़ीद जो हमारे स्टेडियम्स हैं वहाँ पर होंगे, जिस हवाले से दुनिया भर से शायकीन क्रिकेट की जो नज़र है वो टेलीविज़न पर होगी, ख़ासतौर पर मोबाइल्स पर भी होगी, अब तो मोबाइल पर भी आ जाता है सब कुछ। खैर नाज़रीन, पीएसएल के ऊपर बात करेंगे आज, खासी डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि पीएसएल की ट्रॉफ़ी का जो घूंघट था वो भी उठा दिया गया है, तकरीब जारी थी और दिखा दिया गया है कि ये ट्रॉफ़ी होगी। इस मौके पर शाहीन हमारे जो लाइक हमारे बेस्ट प्लेयर हैं, वो babar azam हमारे बेस्ट प्लेयर हैं, इन्होंने भी खासी गुफ्तगू की है, बड़ी दिलचस्प बातें की हैं। बढ़ते हैं अपने पैनलिस्ट की तरफ। नाज़रीन, आप सबकी जान, क्रिकेट की शान, हाफिज़ इमरान, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया मीरब आपका,
अभी अभी जिम करके आ रहे हैं, आपको स्वेटिंग नज़र आ रही होगी। ये फिटनेस होती है, ये ज़रूरत है तमाम खिलाड़ियों को हाफिज़ साहब से ट्रेनिंग लेने की। क्यों हाफिज़ साहब?
बहुत शुक्रिया आपका। खिलाड़ी आ, किसी भी आम इंसान से बहुत ज़्यादा फिट होते हैं और उनका तो बुनियादी वो उनकी और उनकी उनकी तो बुनियादी ज़िम्मेदारी है और उन उन तक तो पाकिस्तान के किसी भी ऐसे शख्स को उन तक पहुंचना मुश्किल है और वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की नौजवान नस्ल के लिए खेल के एतबार से, अपनी फ़िज़िकल फ़िटनेस के एतबार से एक आइडियल शख्सियात हैं।
नहीं हाफिज़ साहब, आप भी बहुत आम इंसान से बहुत फिट है माशाअल्लाह, ट्रेनिंग नज़र आ रही है आपकी।
क्रिकेटर्स हों, हॉकी प्लेयर्स हों, टेनिस प्लेयर्स हों, आपके स्विमर्स हों, जो भी एथलीट हैं आपके, वो बेसिकली तो लीड करते हैं ना आपकी जनरेशन को ग्राउंड में जाने के लिए ड्राइव करते हैं।
हम्म एग्जैक्टली।
तो वो तो बहुत ज़्यादा, अल्लाह ताला उन सबको सलामत रखे, वो सब इससे ज़्यादा बेहतर फ़िटनेस के ऊपर जाएँ।
आमीन आमीन।
गो कि हमारी फ़िज़िकल फ़िटनेस पर बात होती रहती है, ये एक अलग पहलू है, वो ठीक करते हैं या नहीं करते, लेकिन बहरहाल जो आपके एथलीट होते हैं, जो आपके टॉप एथलीट होते हैं, वो आपकी नौजवान नस्ल के नुमाइंदा होते हैं फ़िज़िकल फ़िटनेस के एतबार से, तो उनको देखना चाहिए।
हम्म बिल्कुल जी, देखना चाहिए। लेकिन हमें तो हाफिज़ साहब भी नज़र आते हैं ना, सामने बैठे होते हैं, ऐसे पसीना टपक रहा होता है, एक्सरसाइज करके जिम करके आ रहे होते हैं और फिर आके शो करते हैं, फिर जिम करने जाते हैं, फिर आके शो करते हैं। तो ऐसी भी जो है वो ज़रा ज़रूरी होती है। पीएसएल की बात करते हैं नाज़रीन, मेरी टीम ने मुझे बड़ी खूबसूरत अल्फाज में लिख के दिया है कि पाकिस्तान सुपर लीग नाइन के पहले मरहले में सेवनटीन से ट्वेंटी सेवन फरवरी तक के जो मैचेज़ हैं वो लाहौर में होंगे और मुल्तान में मजमूई तौर पर होंगे। मजमूई लफ्ज़ बड़ा मुश्किल था, मैंने बड़ी मुश्किल से पढ़ना सीखा। दूसरी जानिब नाज़रीन, चौदह मैचेज़ ये खेले जाएंगे। फिर आ, कराची और रावलपिंडी में अट्ठाईस फरवरी से लेकर बारह मार्च तक दूसरे मरहले में सोलह मैचेस होंगे। तो अब ये सारी पीएसएल की डिटेल है। अब बात करते हैं इनकी पिचेस के ऊपर, क्योंकि मैनेजमेंट भी खासी इनके ऊपर तैयारियों में मसरूफ़ है। बढ़ते हैं हाफिज़ साहब, बताइएगा कि सबसे पहले तो हम लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम की पिच के ऊपर बात करेंगे, उसके बाद बाकी मैचेस, बाकी जहाँ जहाँ मैचेस हैं, पिचेस के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, अभी आ, कुछ दिन बाकी हैं टूर्नामेंट शुरू होने में, तैयारियां पहले से हो जाती हैं। पिच अमूमी तौर पर जब आप T20 लीग दुनिया में कहीं भी होती है तो वहाँ पर आपको ऐसे पिचेस मिलते हैं जहाँ पर रन्स ज़्यादा बनते हैं, बैटिंग फ्रेंडली होते हैं और लोग चौके छक्के देखने के लिए आते हैं।
हम्म
तो अमूमी तौर पर आप लाहौर में खेलें, आप आप मुल्तान में खेलें, आप रावलपिंडी में खेलें या फिर आप रोशनियों के शहर शहर कायद में चले जाएँ तो आपको वहाँ पर ऐसी पिचेस ही मिलेंगी अमूमी तौर पर जहाँ पर आपको हाई स्कोरिंग मैचेस मिलते हैं।
हम्म
रावलपिंडी में जो मैचेस गुज़िश्ता बरस हुए तो वहाँ पर तो बहुत बहुत रन्स हुए थे, मतलब ढाई ढाई सौ रन्स होने शुरू हो गए थे, दो सौ तीस पैंतीस तो अमूमी तो बहुत रन्स हुए थे।
बिल्कुल। हम्म
कज़ाफ़ी स्टेडियम में भी जो ग्राउंड स्टाफ है यकीनी तौर पर उनको हिदायत यही होंगी कि आपने ऐसी पिचेस बनानी है जहाँ पर बल्लेबाज़ों के लिए निस्बतन मवाक़े ज़्यादा हों रन्स करने के और शायकीन जो देखने के लिए आए मैचेस उनके लिए चौकों छक्कों की सूरत में एक ऐसी तफरी मौजूद हो कि उनको बार बार तालियां बजाने का, नारे लगाने का मौका मिले।
मौका मिले, बिल्कुल।
और यही एक स्किल है कि लाजिम नहीं है कि हर बॉलर जो है, हर गेंदबाज आए और उसकी पिटाई होती चली जाए।
हम्म
अच्छी बैटिंग पिचेस के ऊपर भी जो बहुत ज़्यादा बासलाहियत और बहुत अच्छे गेंदबाज होते हैं वो निस्बतन बेहतर गेंदबाजी का मुजाहरा भी करते हैं। तो इम्तहान होता है, आपकी डिफरेंट किस्म की स्किल्स आपकी टेस्ट होती हैं जब आप ट्रू बैटिंग पिचेस पर आते हैं। तो ये तो जहन में रहना चाहिए हर वक्त कि जब आप मुल्तान, रावलपिंडी, लाहौर और कराची में मैचेस होंगे, बिलखुसूस पाकिस्तान सुपर लीग के होंगे, तो आपको हाई स्कोरिंग मैचेस देखने को मिलेंगे और बल्लेबाज़ों का पलड़ा वहाँ पर भारी रहेगा। लेकिन इससे ज़्यादा अहम इसके साथ साथ यह है कि पाकिस्तान टीम की जो हालिया कारकर्दगी है T20 फॉर्मेट में और उसके साथ साथ वाइट बॉल क्रिकेट पाकिस्तान ने जितनी भी खेली है, अगर उसको मजमूई तौर पर देखते हैं तो ये लीग बहुत सारे खिलाड़ियों के लिए बहुत ज़्यादा अहम है।
हम्म हम्म
मतलब बहसीत कप्तान लाहौर कलंदर्स, बहसीत कप्तान पाकिस्तान T20 टीम शाहीन आफरीदी के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि और ये देखें ना लंबा टूर्नामेंट है, आपको कोई लगभग छः हफ्ते तक मैदान में रहना है, लंबे मैचेस खेलने हैं आपको।
एग्जैक्टली बिल्कुल।
और शाहीन के लिए इसलिए अहम है कि चूँकि उनकी जो फॉर्म है, जो उनकी रफ़्तार है गेंदबाजी में करने की और जो उसके साथ साथ उनका एक नेचुरल स्विंग है वो नहीं नज़र आ रहा काफ़ी वक्त से। बिलखुसूस वर्ल्ड कप भी हमने देखा, एशिया कप में भी ये वाली चीज़ें नज़र आईं।
हम्म
तो अब इस टूर्नामेंट में जब वो आए हैं तो यकीनी तौर पर लोग उनको इस निगाह से ज़रूर देख रहे होंगे कि जब ये पीएसएल खेलते हैं तो क्या उनकी जो फॉर्म है, जो उन सॉरी रिदम जो उनका है वो नज़र आता है या नहीं आता है, वो अच्छे रिदम में हैं या नहीं है, उनकी पेस थोड़ी बेहतर होती है या नहीं होती है, उनको जो नेचुरल स्विंग है उनका नए गेंद के साथ जो कि पहले ओवर में वो विकटें लेने की सलाहियत रखते हैं बहुत ज़्यादा, तो क्या वो पहले ओवर में विकेट लेने वाले गेंदबाजी करते हुए दिखाई देते हैं या नहीं देते।
हाँ एग्जैक्टली
इसी तरीके से babar azam आप देखें, कप्तानी उनकी ख़त्म हुई, अभी वो बीपीएल खेल कर आए, उन्होंने वहाँ पर रन्स जोड़े।
हम्म
क्या पाकिस्तान में जब वो सुपर लीग पीएसएल की आ, में अपनी टीम की कप्तानी करते हुए नज़र आएंगे तो वो बहसीत कप्तान कहाँ पर फिनिश करते हैं? दो चीज़ें होंगी, क्योंकि उनकी कप्तानी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा बात होती है, फिर उनकी ज़ाती कारकर्दगी पर भी होती है।
हम्म
ज़ाती कारकर्दगी में तो वो कामयाब होते हैं या नहीं होते हैं, ये कोई इतनी ज़्यादा बड़ी बात नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि वो दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ी हैं, उन पर अगर कुछ वक्त मुश्किल भी आता है रन्स ना करने का, तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो रन्स करने की बुनियादी सलाहियत से महरूम है।
खिलाड़ी हैं, बिल्कुल महरूम हैं, एग्जैक्टली।
उनका असल ये होगा कि उनकी टीम बहैसियत कप्तान वो उसको कहाँ पर फिनिश करते हैं, तो उनके लिए बड़ी अहम है।
हम्म
फिर हारिस रऊफ़ के लिए बहुत अहम है क्योंकि उनकी कारकर्दगी गुज़िश्ता छः आठ माह से वो नहीं रही है जिसके लिए वो शोहरत रखते हैं। रन्स बहुत ज़्यादा उनको हुए हैं, वर्ल्ड कप में भी, एशिया कप में भी बहुत पिटाई हुई, फिर जब न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ खेले वहाँ पर भी रन्स उनको हुए हैं। तो देखना यह है कि वो किस तरह से इस लीग में गेंदबाजी करते हैं और कहाँ पर फिनिश करते हैं वो, ये भी चीज़ें हैं।
एक एडिशन करते हैं, बिल्कुल। हम्म
फिर जो नौजवान खिलाड़ी हैं, मतलब हारिस, मोहम्मद हारिस जो कि विकेट कीपर बैटर हैं पेशावर ज़ल्मी के, उनके ऊपर बहुत निगाह होगी।
हम्म
उनको टीम से ड्रॉप किया गया था, कुछ कहते हैं आराम दिया गया था, तो उसके साथ साथ साइम अयूब पर बहुत नज़रें होंगी।
हम्म
फिर उसके साथ आप देखें शान मसूद ने अपनी टीम बदली है, वो गए हैं, उनके ऊपर लोगों की तवज्जो होगी कि ये, क्योंकि वो पाकिस्तान की टेस्ट टीम के कप्तान हैं, कि ये कैसे परफॉर्म करते हैं इस टीम इस लीग के इस नवे एडिशन में।
हम्म
naseem shah के ऊपर बहुत नज़रें होंगी क्योंकि वो इंजरी से वापस आ रहे हैं, तो वो क्या वाकई इतने फिट हैं, क्या वो पूरे मैचेस खेलते हैं या नहीं खेलते हैं, वो पूरी अपनी रफ़्तार के साथ गेंदबाजी करते हैं या नहीं करते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है, हकीकत है,
फिर कुछ जो नए खिलाड़ी शामिल हो शामिल हुए होंगे उन सब के ऊपर भी निगाह होगी। तो पाकिस्तान के लिए, और फिर इसी साल पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप भी खेलना है, तो उसको सामने रखते हुए इस लीग की कारकर्दगी को जब ये ख़त्म होगी मार्च के इख्तिताम पर, तो उसके बाद बहुत ज़्यादा वक्त पाकिस्तान के पास नहीं बचता होगा वर्ल्ड कप के लिए।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म
तो किसी हद तक ये चीज़ें खिलाड़ियों की कुछ हो सकता है नए खिलाड़ी अपनी जगह बना जाएं, कुछ सीनियर खिलाड़ी जो हैं हो सकता है उनके लिए मुश्किल वक्त शुरू हो जाए।
ऐसे ही है।
तो ये बहुत सारी चीज़ें इस लीग से उसका तअय्युन ज़रूर होगा।
हम्म।